subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel now student we will see types of function types of function में first function जो है हमारा some function and their graph उनके graph भी देखेंगे first is constant function constant function के बारे नहीं पढ़िगे सबसे पहले constant function को represent कैसे किया जाता है तो constant function को represent f अगर x variable के अंदर आप ले रहे हैं f यहाँ पर symbol है तो fx is equal to c c यहाँ पर क्या है c is any fixed real number that is constant और x यहाँ पर क्या है ब्लॉंक कर रहा है real number c यह सारे टाइप हम real functions की परदा है तो यहाँ पर x यह होगा variable जो भी आप यूज करेंगे और real number होगा अब fx is equal to c where c आपने यहाँ पर fixed कर दिया नहीं constant है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी domain आप x की कोई भी value रखें कोई भी real number यहाँ पर आप रख सकते हैं x की टीकि रेंज हमेशे आपको c ही मिलेगी ओ fixed number यह मिलेगा ऐसा क्यों राइस टुरेंट c मैं आपको दिखा देता हूँ for example आप यहाँ पर x की value x is equal to 1 put करते हैं तो f1 आपको क्या मिलेगा since function के अंदर आप देखने only c ही है x है यह नहीं तो आप x put का करेंगे आपको यहाँ पर c ही मिलेगा आप अगर यहाँ पर 2 put करेंगे तो again आपको c मिलने वाला है again अगर आप यहाँ पर minus 5 put करेंगे तो भी आपको c मिलेगा अगर आप x को 0 पुट करेंगे तो भी आपको c मिलेगा तो that means यही है जो है numbers आपको हमेशा कोई भी real number पुट करें आपको range हमेशा c ही मिलेगी अब इसके graph के बारे में अगर हम देखें तो graph बनाने के लिए student पे यहाँ पर graph बनेगा जैसे आपने यहाँ पर किसका relation के बनाई तो उसी तरह function के यहाँ पर x यानि जो domain होता है वो x-axis पे और जो हमारा function की range होती है यानि के fx fx हमारा यानि जो range आती है हमारी fx जो answer होता है वो range होती है और domain आप यहाँ पूट करते हैं अब आप देखें यहाँ पर आप different value रख रहे हैं x के और आपको यहाँ पर मिला यहाँ रखने पर आपको c मिला again 2 रखने पर भी c मिला तो यह points आपको मिल रहे हैं 3 minus 5 रखने पर भी c and again 3 पर भी c ही मिलेगा 0 रखने पर भी c तो यही points आप जब represent करेंगे graphically तो अगर मैं 0 ले लूँ यहाँ पर 1 ले लूँ 2, 3 and so on उसी तरह minus 1 and say minus 5 यहाँ है और यहाँ पर y axis पर c मैंने यहाँ पर लिया है दिस तो 1, c यह आपका point होगा 2, c यह point होगा similarly 3, c similarly minus 1, c क्योंकि हमेशा आपको y axis पर जो range है डोंग वो आपको c ही मिलेगी minus 5 पर c है और जब इनसे pass करेंगे हम यह straight line जो हमारी होगी this straight line represents the graph of the constant function और यह graph of the constant function क्या होता है जो domain वाली आपकी x axis है इससे parallel होता है और जो fixed number है आपका fixed number से pass होता है यह y axis यानि range वाली axis तो यह constant function होग, constant function ऐसा function जहां पर आप कोई भी real number as a domain लखें, range हमेशा एक fixed number आपको मिलता है example मैं आप पूद दे दीता हूँ for example, fx is equal to minus 10 this is an example of the constant function क्योंकि आप x की कोई भी value लिखें, range हमेशा minus 10 मिलेगी say f, मैं यह आपे नय variable y के अंदर represent करता हूँ यहां पर क्या ले लेता हूँ this is 3 upon 2 तो यहां पर y की कोई भी value रखें, आपको रही जब लिखें, 3 by 2 ही मिले now student, अब हम equal type के बारे में पढ़ते है that is identity function identity function क्या होता है तो identity यानि same as the name suggests तो identity function किस type का function हुआ fx is equal to x पहले इस के representation है, where x belongs to the real number क्योंकि यहां पर real functions ही आप पढ़ते है fx is equal to x का मतलब क्या हुआ आप यहां पर जो domain आप रखेंगे, वही same to same आपको range मिलेगी, यानि अगर domain आपको x real number है तो range भी आपको this is range भी आपको क्या मिलेगी, real number ही मिलेगी मैं आपको एक example के थूँ बता देता हूँ, या पहले है मैंने कहाँ पर example भी लिया है, दिसे fx is equal to x for example, x is equal to आप यहां पर 0 पुट करते हैं तो आपको f0 यानि के range क्या मिलेगी, 0 क्योंकि यहां पर रखने के लिए सिर्फ x ही है function में, अगर आप x is equal to minus 3 put करते हैं, तो f minus 3 x is equal to 2, तो f2 एक्रिया मिलेगा, आपको 2 ही मिलेगा, and 100 अगर रखें, तो भी 100 ही मिलेगा, यानि जो value आप x की यहां पर as a domain रखेंगे, वही आपको range की तरह मिलेगा अब इसका अगर graph draw करें, तो graph draw करना भी है, तरसान है, again x यहां पर आपका क्या है, domain, and fx यहां पर यह range हो गए, यहां पर आप रखेंगे, अब जब इसका graph draw करेंगे, student, 0 पर आपको क्या मिलेगा, f0 आपको 0 ही value देगा, यानि 0,0, 1 रखने पर आपको 1 ही मिलेगा, 2 रखने पर 2 ही मिलेगा, and minus 1 रखने पर minus 1 ही मिलेगा, तो इस तरह के जब आप point plot करेंगे, 1 पर 1 यह 1 है, तो यह 1, तो 1 और 1 का point यह, उसी तरह 2 रखने पर 2, तो यह point आपको यहां, 2,2 इस तरह से मिल जाएगा, उसी तरह student 3,3, आपका point करेंगे 4,4, similarly minus 1, minus 1, this is minus 1, minus 1, minus 2, minus 2 इस तरह से point होंगे, और जब आप इसे plot करेंगे, तो एक straight line passing through the 0, 0, यह जाएगी आपकी और यह line क्या होगी, first quadrant when third quadrant से जाएगी आपकी, now student, अब हम एक और type परते हैं, यहां पर function की, and the third type of the function is modulus function this is modulus function, इसे हम absolute value function भी बोलते हैं, modulus function को, एक example के अंदर मैंने आपको बताया भी था, कि modulus function क्या होता है, now अब हम इसकी orderly भी परते हैं, सबसे बहले इसे represent किया, कैसे जाता है, इसे represent किया जाता है, दो straight lineों के बीच में, x यहाँ पर variable आप x ले रहें, तो क्या कहता है, यह कहता है, कि x की value, अगर greater than, equal to 0 आप रखेंगे, यानि 0 and positive number जब भी आप x का रखेंगे, तो range आपको क्या मिलेगी, x मिलेगी, लेकिन अगर x की value less than 0, यानि कोई भी negative value आप रखते हैं, तो range आपकी क्या मिलती है, minus x मिल, किसे रहा सिर्फ देखते हैं, अगर मैं यहाँ पर सी, f 0, यानि x is equal to 0 लेता हूं, तो modulus of 0 कितना मिलेगा, x greater than 0, equal to 0 पर आपको x ही मिलेगा, और x यहाँ पर क्या है 0, तो 0 ही आगया आपका, अगर आप f 2 रखते हैं, तो again, 2 क्या है, greater than, equal to 0, तो आपको क्या मिलेगा, 2 ही यहाँ पर range मिल जाएगी, modulus of 2 की, 2 ही range आपको मिल जाएगी, बट अगर आप negative 2 रखते हैं, यानि minus 2, तो अब आपको क्या रखना है, x के आगे minus 2 रख देना है, यहाँ पर मैंने x क्या लिया, x is equal to minus 2 लिया, उसी तरह मैं, एक और अगर यहाँ पर हम देखें, this will be, हम अगर यहाँ देखें, f is equal to minus 10 मैं रखता हूँ, यानि x is equal to, x is equal to minus 10, तो f minus 10 क्या आएगा, आपका modulus of minus 10, again यहाँ पर x is less than 0 है, तो इस case में student क्या हो जाएगा, minus, यह, चो minus है, यह लगाया, उसके बाद तो यानि के आप कोई भी domain रखें, चाहिए positive रखें या negative रखें, या zero रखें, आप zero पर तो zero ही range मिलेगी, तो कोई भी real number चाहिए positive रखेंगे, तो range same to same number मिलेगा, लेकिन positive में, अगर आप same number negative में, यानि कोई भी negative real number आप रखते हैं, तो आपको वही same number मिलेगा बस क्या होगा वो negative positive में change हो जाएगा तो यहाँ यह आपका modelist function होता है तो इसका graph हम draw करेंगे तो graph draw करने के लिए हमारे पास जो क्या-क्या points मिलेंगे student अगर मैं यहाँ पर c x को 1 रखता हूँ तो f1 मुझे क्या मिलेगा 1 ही मिलेगा और अगर मैं यहाँ पर x को 0 रखता हूँ तो f0 क्या मिलेगा मुझे 0 ही मिलेगा x को minus 1 रखता हूँ तो f minus 1 मुझे क्या मिलेगा plus 1 मिल जाएगा उसी तरह x को minus 3 रखता हूँ तो f minus 3 यानि modulus of minus 3 is 3 plus 3 मिलेगा तो यानि आपका यहाँ पे xp, यानि इसका जो domain है, domain तो आप यहाँ positive रखें, या चाहे negative रखें, y की value, यानि जो range आपको जो मिलने वाली है, वो हमेशा positive side ही मिलेगी, तो अब अगर 1 रखते हैं, तो 1 पर 1 आपको मिलेगी, 2 रखते हैं, यह एक 1 है, यह 1 है, 2 रखने पर आ आपको modulus of 3, 3 मिलेगा, इसी तरह से, लेकिन अगर आप minus 1 रखते हैं, तो भी आपको क्या मिलेगा, plus 1 आपको range मिलेगी, minus 2 रखने पर, तो भी आपको plus 2 ही मिलेगा, यहाँ पर this minus 2, अगर आप रखेंगे, तो modulus of minus 2, plus 2, तो इसका जो graph जाएगा, कुछ इस चरह की shape में graph जो ह Now student, अब हम एक और type का function is signum function, this is fourth one is signum function, तो अब signum function क्या होता है, signum function जो है, again special type का function है, यह क्या कहता है, यह function कहता है, कि when x is greater than 0, अगर आप कोई भी positive real number यहाँ पर रखते हैं, range हमिशा 1 ही मिलेगी, आपको चाहिए कुछ भी रखें, आप 10, 9, 1000, 10000, कोई भी fx के अंदर value रखेंगे, आपको हमिशा range 1 ही मिलेगी, लेकिन जब आपका x 0 होगा, तो range 0 हो जाएगी, लेकिन अगर आपका x की value less than 0 हो, x की value less than 0, तो इस case में student क्या होगा, आपको range minus 1 मिलेगी, आपकी range क्या हो जाएगी, minus 1, तो that is, अगर आपकी यहाँ पर मैं f10 रखता हूँ, तो signum function के according क्या हो जाता है, यह हमें क्या मिलेगा, 10 ही मिलेगा, लेकिन अगर मैं minus 10 रखता हूँ, यहाँ पर 10 ही मिलेगा, student, this is wrong, मुझे 1 मिलेगा, अगर minus 10 तो less than 0 वाला case है, तो मुझे minus 1 मिलेगा, लेकिन अगर मैं 0 रखता हूँ, तो 0 मिलेगा, इन 3 के अलावा आपको कोई value नहीं मिलेगी, इसको आप represent कर सकते हैं, एक और form में, student, see, represent कर सकते हैं से modulus of x upon x, modulus of x upon x में, when x is not equal to 0, जब x greater than 0 और less than 0, तब आप represent कर सकते हैं से modulus of x upon x, आप चाहिए तो आपी different different value पुट करके देख सकते हैं, आपको 1 या minus 1 ही मिलेगा, depend on the value of x, और अगर x is equal to 0 है, तो आप उने 0 रख देना है, graph के लिए again, कोई भी positive number आप रखेंगे, आपको हमेशा x की कोई भी positive, y हमेशा यानी के, यहाँ पर range 1 ही मिलेगी, negative number पर minus 1 ही मिलेगी, तो graph की चीज़ तरा पर, और जब 0 रखेंगे आप, तो graph आपका यह यहाँ बनेगा, तो again यहाँ पर अगर हम के, domain कोई भी real number आप रख सकते हैं, लेकर range स्रिफ तीन ही number minus 1, 0, minus 1, यह आपको मिलेगी